भारत के इतिहास में पहली बार किसी जैन धर्म के दिगंबर संत ने विदेश की धरती पर पैर रखा। भगवान महावीर की वाणी का पूरा विश्व अनुसरण करे तभी ही विश्व में शांति होगी। अपने गुरु तरुण सागर जी के इसी सपने को साकार करने के लिए श्री parvsagar जी लंदन पहुंचे, जहां जैन समाज के सभी भक्तों ने मिलकर महाराज श्री का भव्य स्वागत किया। आपको बता दें, विदेश की धरती पर इस तरह का माहौल देखकर वहां पर उपस्थित लोग भी हैरान थे। यह कौन महापुरुष है जो नंगे पैर, हाथ में मोर पीछी और कमंडल लेके विदेश आए हैं। इतिहास में पहली बार किसी दिगंबर जैन संत ने इतनी लंबी यात्रा की थी और वह भी 10 दिन का प्रवास एवं पूर्णतया आगमन युक्त साधुचर्य का पालन करते हुए संपूर्ण की। यह जैन समाज के लिए बहुत ही गौरवशाली क्षण है और जैन धर्म के इतिहास का एक बड़ा ही मंगलमय प्रसंग है। श्री parvsagar जी की यह धर्म प्रभावना यात्रा इतिहास के स्वर्ण अक्षरों में अंकित हो गई है। अमूमन ऐसा होता नहीं है क्योंकि दिगंबर संतों की जीवन शैली ही इतनी कठिन होती है कि वे विदेश के रहन सहन में उसका पालन कर पाएं। आइए इन्हीं सवालों को लेकर parvsagar जी से बात करते हैं और जानते हैं कि यूके की ये यात्रा कैसी रही और लोगों को जैन धर्म का ज्ञान देते हुए अपने धर्म का पालन कैसे किया।
पिछले दिनों इतिहास में पहली बार जैन परंपरा के अंतर्गत परंपराओं से हटकर गुरु आशीर्वाद व गुरुदेव की कृपा से और पूज्य गुरुदेव की आज्ञा से एक यात्रा की, जो यात्रा थी भारत से बाहर की, जिसे आप चिर परिचित भाषा में कहेंगे कि इंग्लैंड यूके। प्रथम बार वहां जाना, सामाजिक परंपराओं के उन गतिविधियों का वहां पर संपादित होना और वहां पर रहने वाले हिंदुस्तानियों और जैन अनुयायियों से मुलाकात का वह सिलसिला बेहद अहम और अविस्मरणीय था। उस यात्रा के अंतर्गत जाने से पूर्व, गए तब और आने के पश्चात अनेक सवाल आए।
जिनका जवाब कुछ प्रश्नों के माध्यम से, जो कुछ प्रश्न आपके द्वारा मेरे पास पहुंचे हैं, उन्हें वहां की संस्कृति, वहां की धरा और वहां की ऊर्जा या फिर वहां पर भारत की परंपरा संस्कृति, भगवान महावीर की सत्य अहिंसा की संस्कृति और जैन धर्म का वह परचम किस प्रकार कैसे जी रहे हैं वहां के लोग, वो सारी बातें मैंने देखी, जानी और वहां पर रहने वाले अनेक जैन अनुयायी कहें या फिर हिंदुस्तानी कहें, उनसे मुलाकात का सिलसिला आपके सवालों के साथ जवाब आप तक है। इसके संदर्भ में मुझे ज्यादा कुछ नहीं कहना है, क्योंकि वहां जो घटा है वो सारा हिंदुस्तान ये जैन साधु की चर्या को समझने जानने वाले हर एक व्यक्ति ने देखा कि वहां पर किस उत्साह के साथ, किस उमंग के साथ और किस ऊर्जा के साथ और किस सैद्धांतिक परंपराओं का निर्वहन वहां के श्रावकों ने कराया और वहां पर जाकर के लाभ लिया। बहुत ही अविस्मरणीय क्षण थे वो कि प्रातः उठ करके, यूं तो वहां के हिंदुस्तान के लोगों को धर्म अध्यात्म के लिए समय नहीं है, फिर वहां की तो बात ही कुछ और है, पर फिर भी वीकेंड सैटरडे संडे सिर्फ दो ही मिले थे उन्हें। उसके पश्चात भी जिस क्षेत्र में जाता था उस क्षेत्र के अनुयायी श्रावक ये जो चर्या का निर्वहन करा रहे हैं, उन्होंने बड़ी बखूबी से पूरी परंपराओं का निर्वहन करते हुए चर्या का पालन कराया और पूरे उत्साह के साथ ऑफिस दफ्तर से छुट्टी भी लेनी पड़ी तो वह छुट्टी लेकर के उन्होंने उस आनंद को लिया और मेरी साधना के सभी साक्षी बने और इस ऐतिहासिक यात्रा के हर एक क्षण के वह लाभान्वित श्रावक श्राविका बने। लंदन, मैनचेस्टर, कोवेंट्री, बर्मिंघम आदि आदि 10 प्रमुख शहरों को छूने का या वहां तक पहुंचने का या वहां से श्रावकों से मिलने का, वहां पर रहने वाले 10 ऐसे प्रमुख शहर थे जहां पर उन हिंदुस्तानियों से मिला, उन महावीर के अनुयायियों से मिला या सत्य अहिंसा से अपरिचित या परिचित व्यक्तियों से मिला।
जो मेरे हिसाब से उन पिपासुओं से मिला जिन्हें मेरी जरूरत थी या मेरे बहाने उस धर्म की या भारतीय संस्कृति की आवश्यकता थी। उनसे मिलकर मुझे बहुत प्रसन्नता हुई और उन्हें जो आवश्यकता थी वो मैंने देने का प्रयास किया और गुरु कृपा का आशीर्वाद जो मैं यहाँ से लेकर के उन्हें ऊर्जावान करने के लिए, भारतीय संस्कृति के संस्कारों को जीवंत रखने के लिए मैंने वहां जाकर के मुलाकात के दरमियान उन्हें प्रदान किए। सवाल बहुत अच्छा है। हो सकता है हर एक देखने, जानने, पहचानने, मानने वाले या फिर जिन जो मेरी इस यात्रा को अवगत हो रही थी उनका हर एक का सवाल था ये। तो इसके उद्देश्य सिर्फ यही था कि भारतीय संस्कृति, संस्कार और भगवान महावीर की वह सत्य अहिंसा के उद्देश्य के साथ आखिर वहां पर जाने वाले या वहां पर रहने वाले हिंदुस्तानी वहां पर किस प्रकार से अपने जीवन का निर्वाह कर रहे हैं, या फिर मेरे द्वारा उनके उज्जवल भविष्य के लिए या उन तक धर्म जीवंत रहे या उन संस्कृतियों में भारतीय संस्कृति की क्या महत्वता है वह जानने के लिए, देखने के लिए, समझने के लिए, समझाने के लिए और संस्कृति को जानने के पश्चात भी सोए हुए लोगों को जगाने के लिए मेरा विदेश यात्रा का उद्देश्य था, जिसका नाम दिया गया था विश्व मैत्री अहिंसा सद्भावना यात्रा, जो 9-10 दिन की यात्रा ऐतिहासिक रही। आप सबका ऐसा कहना है। तो इसके जवाब में सिर्फ यही कहना चाहूंगा कि सिर्फ हंगामा खड़ा ना करना मेरा मकसद नहीं, मेरी कोशिश है कि सूरत बदलनी चाहिए। आज की युवा पीढ़ी को विद्वज्जन, लेखक, चिंतक, मनीषी कहते हैं कि ये धर्म आध्यात्म से दूर जाते जा रहे हैं, इसका कारण क्या है? और कुछ का कहना यह है कि अधिकतर देखने में आ रहा है कि पाश्चात्य संस्कृति को आज का हिंदुस्तान का युवा भी जीने लगा है। फिर हिंदुस्तान के लोग उस देश में जाकर के कैसे रह रहे हैं, यह मैंने देखा और जाना। कहते हैं ना कि जहां पर पानी की मात्रा कम हो वहां पर पानी की वैल्यू ज्यादा होती है। ये किसी भी चीज में देखा जाए, ठीक उसी प्रकार धर्म आध्यात्म की ऊर्जा भले ही वहां पर कम हो, पर धर्म आध्यात्मिक ऊर्जा के लिए उत्साह, उमंग जो मैंने इन दोनों देखा मेरी यात्रा के अंतर्गत अविस्मरणीय था, अकल्पनीय था। जैसा सोचा था उससे उल्टा ही वहां पर पाया कि एक ऐसा उत्साह था उनमें कि मुझे पाने के बाद उनको या मैं उनके पास बैठने के बाद मुझे ऐसा नहीं लग रहा था कि मैं हिंदुस्तान में हूं या हिंदुस्तान के बाहर। कहने का तात्पर्य है कि वर्तमान में जिस चीज की उन्हें आवश्यकता थी देर सवेर ही मिली।
पर गुरु कृपा से उन्हें मेरे बहाने या उनके बहाने मुझे मिली। और निश्चित ही भविष्य में जो रास्ता परम पूज्य गणाचार्य गुरुदेव पुष्पदंत सागर जी गुरुदेव की आज्ञा से, गुरुदेव तरुण सागर जी गुरुदेव के आशीर्वाद से खुला है, निश्चित ही आने वाले समय में संतों का सानिध्य, सत्संग का समागम न सिर्फ जैन हिंदुस्तानियों के लिए बल्कि संपूर्ण हर एक कौम के हिंदुस्तानियों के लिए, यहाँ तक कि वहां पर रहने वाले, वहां की नागरिकता या वहां पर जन्म लेने वाले हर एक नागरिक के लिए बहुत कारगर रहेगा और बहुत जीवन उपयोगी रहेगा। मैं यूं कहता हूं कि अच्छे दिन की शुरुआत हो गई है, अब दुनिया के अच्छे दिन आने वाले हैं, क्योंकि वर्तमान में भगवान महावीर का 25वां 50वां निर्वाण का वर्षकाल जो चल रहा है, तो कुछ हट करके तो बनता ही है। इसलिए इस यात्रा का मुझे लगता है समागम हुआ। यूं तो अनुभव बहुत थे, पर शॉर्ट एंड स्वीट में बताऊं तो बस इतना ही कहना चाहूंगा कि यहाँ के लोग कहते हैं कि वहां पर इम्पोर्टेंट चीजों की बाहुल्यता है। मैं तो कहता हूं कि वहां के श्रावकों की श्रद्धा भी बड़ी इंपॉर्टेंट थी। जो उत्साह, जो उमंग मिला वहां पर धर्म के प्रति, आध्यात्म के प्रति, अगर ऐसे ही बरकरार रहा, समय समय पर उनको जगाने, चेताने, समझाने वाला, डांटने वाला नहीं मिलता रहा, तो निश्चित ही वहां पर रह करके वो भारतीय संस्कृति, संस्कार और भगवान महावीर के सत्य अहिंसा जैन धर्म का परचम बरकरार रखेंगे। और जैसा कि कहती कि भगवान महावीर की पदयात्रा वहां तक नहीं पहुंच पाई, इसलिए चर्चा या चर्या का निर्वहन संभव नहीं है। पर मैं यहां से जाते समय कहा था मैंने कि वहां पर चर्चा हो सकती है, पर वहां पर जाकर के देखा कि वहां पर चर्चा ही नहीं, चर्या भी संभव है, और उसको मैंने स्वयं जिया हुआ है। संदेश क्या देना, क्योंकि अधिकांश लोग हिंदुस्तान में जन्म लेकर के वहां पर पहुंचे, उसके बाद भी धन्यवाद देना चाहूंगा वहां की सरकार को कि वहां पर अनेक ऐसे संविधान नियम ऐसे हैं जिन्हें जैन आध्यात्म में, जैन धर्म में, जैन श्रावक को पालने के लिए कहा जाता है। सर्व प्रमुख है अहिंसा। तो वहां के नियम कायदों में भी अहिंसा धर्म का परिपूर्णता से, परिईमानदारी के साथ पालन किया जाता है, कराया जाता है, और सरकार उसका पक्ष रख के हर एक नियम को फॉलो कराती है, जो अन्य देशों के लिए भी अनुकरणीय है। वहां पर जाकर जो मैंने देखा वह मेरे लिए भी अविस्मरणीय क्षण थे।
के जवाब में यही कहूंगा, मैं पहले भी कह चुका हूं कि वहां पर ना सिर्फ जैन बल्कि जिस जिस हिंदुस्तानी तक मैं पहुंच सका या मेरे पास पहुंच सके, वो हर एक हिंदुस्तानी या फिर हिंदुस्तान को प्यार करने वाले वहां के नागरिक या हिंदुस्तान या जैन धर्म को जानने मानने वाले पहचानने वाले हर एक श्रद्धालु पिपासु ने मेरे से मुलाकात की, मैंने उनसे मुलाकात की और उनका उत्साह उमंग भारत से भी कहीं ज्यादा था। पीछे मैं जवाब में कह चुका हूं कि पानी की मात्रा जहां पर कम हो, पानी की बहुलता महत्वता वो व्यक्ति समझता है, जिसको प्यास हो वही पानी का महत्व समझता है। लोग धर्म के पिपासु हैं, वही लोग धर्म और संस्कृति की कदर करना जानते हैं और कहते हैं ना, यहाँ जो रोज कोई ना कोई महोत्सव एवं उत्सव होता है, मगर उनके लिए यात्रा महामहोत्सव बन गई थी। तो निश्चित ही सभी ने वहां पर बढ़ चढ़ करके प्रभावना कराई की और यात्रा का लाभ लिया। उन अविस्मरणीय क्षणों को कम शब्दों में कम समय में कहना बड़ा मुश्किल है, इसलिए यही बात दोहराना बार बार उचित नहीं मेरे लिए। वहां पर जो घटा वो अविस्मरणीय था, सारा हिंदुस्तान ने देखा और सारे संस्कृति को देखने जानने वालों ने देखा। भविष्य में जैन धर्म और अहिंसा के प्रचार के लिए गुरु आज्ञा अनुसार जो भी कार्य मुझे सौंपा जाएगा उसको मैं तो निभाऊंगा ही, मगर मेरा यह सपना है कि विश्व पटल पर जैन समाज एकत्रित होकर, जैन समाज एकजुट होकर भगवान महावीर के संदेश जियो और जीने दो और अहिंसा का प्रचार करें और आने वाली पीढ़ी में जैन संस्कारों का बीजारोपण हो और विदेश में भी जैन धर्म की प्रभावना हो। इसके लिए आगामी समय में मेरे से जितना बनेगा बनेगा। इसके साथ साथ भविष्य में गुरु परिवार इस क्षेत्र में काम करेगा। अभी वर्तमान में सिर्फ हिंदुस्तान तक सीमित था, अब पूरी तैयारी के साथ तरुण क्रांति मंच गुरु परिवार विश्व स्तर पर अहिंसा धर्म के प्रचार प्रसार के लिए, जैन धर्म के प्रचार प्रसार प्रभावना के लिए अग्रसर हो रहा है। इन्हीं बातों के साथ, इन्हीं आपके जवाबों के साथ, आपके सुखद जीवन के उज्जवल भविष्य की मंगल कामना के साथ प्रभु महावीर के चरणों में कोटि कोटि नमन। आपको बहुत बहुत आशीर्वाद।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।